Welcome back friends, hello to everybody. आज के हम इस लेक्चर में पढ़ेंगे लास्ट फूल अपना ग्लेडियोलस। पिछले साल जो कृषि पर्यवेक्षक का एग्जाम हुआ था इसमें से दो क्वेश्चन पुटअप हुए थे, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट फ्लावर है आपका। इसमें एक तो आया था कि इसके पुष्पक्रम को क्या कहते हैं, इसमें लंबे लंबे बड़े बड़े फूल आते हैं जैसे खजूर में और केले में आते हैं, और खजूर और केले के पुष्पक्रम को तो बोला जाता है स्पैडेक्स या स्पेत, और इसको बोलते हैं स्पाइक। और दूसरा क्वेश्चन आया था कि इसमें जो प्रवर्धन होता है इस प्रवर्धन को कहीं से किया जाता है, तो इसमें नीचे जो आलू की तरह प्याज की तरह कंद आते हैं, इन कंद को कॉर्म कहते हैं। तो दोस्तों ग्लेडियोलस में सबसे पहले अपन ग्लेडियोलस की फोटो देख लेते हैं। रंग बिरंगे देखिए ये फूल है, बहुत सारे रंग बिरंगे है ना, इन रंग बिरंगे फूलों को ग्लेडियोलस कहते हैं। अलग अलग रंग के होते हैं, इसलिए इसमें एक मुख्य क्रिया की जाती है स्कोरिंग। क्या की जाती है? स्कोरिंग। तो इसका वानस्पतिक नाम ग्लेडियोलस स्पीसीज ही हो जाएगा, कोई अलग स्पेशल वानस्पतिक नाम इसका है नहीं। तो ग्लेडियोलस स्पीसीज। कुल इसका स्पेशल है भाई, कुल है इसका इरिडेशी, तो इसको याद रखेंगे, इरिडेसी है। उत्पत्ति स्थल इसका अफ्रीका है। फिर इसके अंदर टू एन बराबर दो होते हैं, तीस भी होते हैं, और टू एन बराबर फोर अक्ष is equal to sixty भी होते हैं। तो चार अक्ष से आप लोग समझ गए होंगे कि ये टेट्राप्लोइड है, चतुर्गुणित है, और तीस वाला कैसा है, डिप्लोइड है, द्विगुणित है। फिर इसके बाद में इसके पुष्पक्रम को स्पाइक कहते हैं। बड़ा सा पुष्पक्रम आता है जिसको स्पाइक या हिंदी में बात करें तो कणिश भी बोल देते हैं, जो पिछली बार सुपरवाइजर में आ चुका है, कणिश भी बोल देंगे। इसके बाद में देखो इसका प्रवर्धन जो किया जाता है, ये देखो आपको कुछ कुछ प्याज की तरह गोल गोल सी जो है कंद जैसी संरचनाएं नजर आती है। ये इसका प्रवर्धन करेंगे कॉर्म से। किससे करेंगे? कॉर्म से करेंगे। और कॉर्म को कहते हैं घनकंद भी बोला जाता है, कॉर्म या घनकंद से करते हैं। और ये कॉर्म या घनकंद जो है कितने चाहिए एक हेक्टेयर के लिए? डेढ़ लाख कॉर्म चाहिए प्रति हेक्टेयर। कितने चाहिए? डेढ़ लाख कॉर्म चाहिए। एक घनकंद का वजन कितना होना चाहिए? तीस से चालीस ग्राम के मध्य होना चाहिए। और इसका व्यास कितना होना चाहिए? चार से पांच सेंटीमीटर। और घनकंदों की रोपाई कब करते हैं? रोपाई का समय अक्टूबर नवंबर है। रोपाई का समय क्या है? अक्टूबर नवंबर है, सर्दियों में रोपते हैं। इसके बाद में देखिए ये एक पॉट है, गुलदस्ता के जैसा है, और इसमें लंबे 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 रंग बिरंगे फूल है। इसलिए कहा जाता है कि ग्लेडियोलस के बिना गुलदस्ता अधूरा होता है। ग्लेडियोलस के बिना गुलदस्ता अपूर्ण है।
इसके बिना, ग्लेडियोलस के बिना गुलदस्ता अपूर्ण है। गुलदस्ता में सबसे ज्यादा काम में लिया जाता है और इंटरनेशनल मार्केट में सबसे ज्यादा कौन से फूल की मांग है, वो है ग्लेडियोलस की। अंतरराष्ट्रीय बाजार में सर्वाधिक मांग वाला पुष्प है, सर्वाधिक मांग वाला पुष्प है। अंतरराष्ट्रीय बाजार में सबसे ज्यादा डिमांड किसकी होती है, वो होती है ग्लेडियोलस की होती है। इसके बाद में इसके अन्य नाम में देखो, ये लंबे लंबे से एक फूल है, बहुत लंबे लंबे, देखो ये यहां से लेके यहां तक इतना लंबा है, इसलिए इसका अन्य नाम है स्वार्ड लिली। स्वार्ड का मतलब है तलवार, तलवार की तरह बड़ा सा फूल, स्वार्ड लिली, या इसको बोला जाता है कॉर्न फ्लेग, इसको कॉर्न फ्लेग फ्लावर भी बोला जाता है और स्वार्ड लिली भी। ये स्वार्ड लिली जो है ये फर्स्ट ग्रेड एग्रीकल्चर लेक्चरर के पेपर में आया, फर्स्ट ग्रेड में आया हुआ है कि निम्न में से स्वार्ड लिली किसको कहते हैं, तो किसको कहा जाता है, ग्लेडियोलस को कहा जाता है। फिर इसके बाद में अब ग्लेडियोलस में देखिए अलग अलग रंग है, ये अलग रंग है, ये पीला है, ये लाल है, ये थोड़ा अलग टाइप का है, ये मैरून है, ये सफेद है। अलग अलग रंग में अलग अलग वेराइटियों को जमाना स्कोरिंग कहलाता है। तो अगर पूछ ले कि स्कोरिंग की क्रिया, रंग के हिसाब से फूलों को व्यवस्थित करना, रंग के हिसाब से फूलों को व्यवस्थित करना स्कोरिंग कहलाता है, है ना। और स्कोरिंग किसमें की जाती है, ग्लेडियोलस में की जाने वाली मुख्य क्रिया है। अब इनकी वेराइटियों के बारे में देख लेते हैं अपन, वेराइटीज के बारे में नेक्स्ट पेज में, किस्में, ग्लेडियोलस की किस्में, तो कौन कौन सी किस्में सर्वाधिक पूछी जाती है उनके बारे में अपन फोकस कर लेते हैं। तो ग्लेडियोलस में सबसे ज्यादा पूछी जाती है जैसे सुचित्रा है, प्रियदर्शिनी है, इसके अलावा फ्रेंडशिप है, हैप्पी एंड है, हैप्पी एंड है, हैप्पी एंड के बाद में है नजराना है, ऑस्कर है, उषा मनमोहक है, मीरा है, मुक्ता है, मुक्ता गेहूं की भी किस्म है। किसकी है दोस्तों? मुक्ता गेहूं की किस्म भी है। इसके बाद में है अग्नि रेखा। याद रखना दोस्तों, अग्नि रेखा तो है आपकी ग्लेडियोलस की, जबकि रजत रेखा और स्वर्ण रेखा, रजत रेखा और स्वर्ण रेखा, सोने की रेखा और चांदी की रेखा, दोनों रेखाएं जो होती है सोना और चांदी की रेखाएं, वो किसकी होती है? ट्यूबरोज, रजनीगंधा।
रजनीगंधा इनके एड आते हैं ना, इसमें है केसर का दम, दाने दाने में है केसर का दम। तो इसमें जो है सोना और चांदी, रजनीगंधा ट्यूबरोज की किस्में हैं स्वर्ण रेखा और रजत रेखा, जबकि अग्नि रेखा किसकी है आपके ग्लेडियोलस की है। इसके अलावा पूसा सारंग है, पूसा किरण है, पूसा सारंग, जबकि शरद सारंग किसकी थी? क्राइसेंथेमम की, शरद सारंग। ये Pusa Kiran, Peter rose, Arka gold, Nupur, Gunjan, Gunjan, Nupur, Peter gold, इसके अलावा जैसे मनोहर। तो दोस्तों ये सारी किस्में होगी आपके ग्लेडियोलस की, जिनमें से मुख्यतः Suchitra, Priyadarshini, friendship, happy end, Nazrana, Oscar, Pusa Manmohan, Meera, Mukta, Manohar, Pusa Sarang, Pusa Kiran, Gunjan, Nupur, Arka gold, ये सारी किस्में आप जो है याद कर लेंगे। इसमें भी क्वेश्चन जो है पिछली बार आए, इस बार हो सकता है किस्मों से किस्मों में से क्वेश्चन आ जाए, क्योंकि एससीएफ के पेपर में क्राइसेंथेमम और आपका ग्लेडियोलस इन दोनों की किस्मों में से क्वेश्चन पुटअप हुए थे। तो इसी के साथ में आपके जो चार फ्लावर है सिलेबस में वो कंप्लीट हुए। Thank you so much.